नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम and hello to my beautiful people out there. मैं श्री, आप सबकी श्री, आज फिर से एक नए रीडिंग के साथ आप सबके सामने हाजिर हूँ। Tarot with Shree triple one में आप सबका तहे दिल से स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब मज़े में होंगे, स्वस्थ होंगे, पॉजिटिव होंगे और पॉजिटिविटी ही स्प्रेड कर रहे होंगे। इस सेशन में हम देखेंगे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच क्या बदलाव आएगा दो हज़ार तेईस में, आपके रिश्ते में क्या चेंजेस एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम दो हज़ार तेईस में, आपके पार्टनर का बिहेवियर, उनकी फीलिंग्स कैसी होगी दो हज़ार तेईस में। बेसिकली आप लोगों का रिश्ता किस मोड़ पे जाने वाला है हम ये देखेंगे, ये चेक करेंगे हम। सो uh, ये you versus them हम देखेंगे, आपकी भी फीलिंग हम ज़रूर देखेंगे। सो टाइमलेस रीडिंग है, जब भी रीडिंग आपके सामने पॉपअप हो इसका मतलब कुछ ना कुछ गाइडेंस आपके लिए इस रीडिंग में ज़रूर हो सकती है। कलेक्टिव रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, बस इतना ही दिमाग में रखना है। सब कुछ आपके साथ मैच करें ये ज़रूरी नहीं है, जितना आपके साथ मैच करती है एज गाइडेंस आप रखें उसे और बाकी का बाकियों के लिए छोड़ दें, ठीक है। जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं होती है, आप किसी भी जेंडर के हैं आप देख सकते हैं, अपने लव इंटरेस्ट के लिए देख सकते हैं, किसी भी रिलेशनशिप, चाहे हस्बैंड वाइफ, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, किसी क्रश के लिए, किसी भी लव इंटरेस्ट के लिए आप ये रीडिंग देख सकते हैं। सो अगेन मैं यही कहूँगी कि टैरो सिर्फ पॉसिबिलिटीज़ को बताते हैं आपके, ठीक है। आपकी एनर्जी जैसी होती है, आपके कर्मा जैसे होते हैं और आपका आउटकम आप क्या रिसीव करने वाले होते हो ये सिर्फ डिवाइन को पता होता है। टैरो सिर्फ एक पॉसिबिलिटीज़ बताती है कि ये चीज़ें पॉसिबल हो सकती हैं, ठीक है। आप उसको अपने कर्मा, अपने एक्शन से आप उसको चेंज कर सकते हो, आप अपना भविष्य चेंज कर सकते हो, हम कहते हैं ना वैसे ही, ठीक है। तो इसे एज गाइडेंस ही लें और जितना आपके साथ रेजोनेट करती है उतना रखें, बाकी का बाकी के लिए छोड़ दें। Okay, so without wasting a time let's get into the reading. Divine please guide मेरे व्यूअर्स और उनके पार्टनर के बीच सब कुछ कैसा रहेगा। पहले हम आपकी एनर्जी चेक करेंगे, ठीक है, उसके बाद आपके पार्टनर की एनर्जी चेक करेंगे। आपके पार्टनर की एनर्जी को हम डिटेल्स में चेक करेंगे, बट आपकी एनर्जी हम um, सिर्फ एनर्जी चेक करेंगे, ओके, फीलिंग्स चेक करेंगे। Divine please guide दो हज़ार तेईस मेरे व्यूअर्स के लव लाइफ में क्या होने वाला है, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। डिवाइन प्लीज़ गाइड मेरे व्यूअर्स की फीलिंग्स उनके पार्टनर्स के लिए क्या होने वाली है डिवाइन दो हज़ार तेईस में। Please guide my divine, my angels, my spirit guides, talk to me please, talk to me please, talk to me please, one more time please.
King of Cups, the Chariot. Wow, एक बैलेंस की एनर्जी में आने वाले हैं बहुत लोग। व्हील ऑफ फॉर्च्यून, क्या बात है, एक साइकिल कंप्लीट होने वाला है um, आप लोगों का। टू ऑफ स्वॉर्ड्स जो कि ऑब्स्टिकल में है। Wow, two of cups <laughs> and ten of pentacles. Wow, very nice. Um, एक और डेक ले लेती हूँ। हाँ, please guide divine, some more guidance please divine, some more guidance please my dear divine, my angels, talk to me please. मेरे व्यूअर्स की फीलिंग्स उनके पार्टनर्स के लिए टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में क्या होने वाली है divine? One more time please. Player, support, wow, chariot में support, soul contract, very nice, <laughs> amazing. Um, Major changes, इसीलिए कंफ्यूज हो रहे हो आप, कुछ चेंजेस होंगे जिसके चलते आप कंफ्यूज हो गए, ठीक है। And flirt, make a choice. Okay, so मुझे जो दिख रहा है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में आप लोगों की जो <clears throat> excuse me, मुझे जो दिख रहा है कि टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में बहुत सारे लोग जो हैं वो एक बैलेंस में आएंगे, ठीक है। अभी की आपकी एनर्जी ज़रूर हो सकती है कि आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे होंगे, अपने पार्टनर को लेके बहुत ज़्यादा पर्ज फील कर रहे होंगे आप, पर्जिंग हो रही होगी, बहुत रोना आ रहा होगा। अभी की एनर्जी आपकी ऐसे हो सकती है बहुत लोगों की, ठीक है। ओवर इमोशनल हो रहे होंगे और बहुत कुछ अपने पार्टनर के लिए करना चाहते हैं आप, लेकिन आप कर नहीं पा रहे हैं उनके लिए, ठीक है। आप उनको सपोर्ट करना चाहते हैं, आप उनके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, आप उनके साथ अपनी खुशियाँ देखते हैं, बट ऐसा पॉसिबल नहीं हो पा रहा होगा, ठीक है।
मुझे यहाँ कुछ लोग यूनियन में भी दिख रहे हैं प्रेजेंट की एनर्जी में, ठीक है। और नहीं तो फिर बहुत जल्दी आप लोगों को रिसीव हो सकता है कम्युनिकेशन आपके पार्टनर की तरफ से। आ, मुझे जो दिख रहा है कि आप अभी बहुत लोग बहुत इमोशनल हैं, बहुत ज़्यादा पर्ज फील कर रहे हैं, पर्जिंग कर रहे हैं, बहुत रोना आ रहा होगा, बहुत ज़्यादा रात रात में उठ के रो रहे होंगे आप लोग। आप में से बहुत लोगों की एनर्जी ऐसे हो सकती है, ठीक है। लेकिन दो हज़ार तेईस में बहुत लोग बैलेंस में आने वाले हैं, बहुत ज़्यादा बैलेंस। देखिए अभी जो चीज़ों को आप बैलेंस नहीं कर पा रहे हो ना, अपने इमोशनल हेल्थ को, अपने मेंटल हेल्थ को, अपने फिजिकल हेल्थ को, you know आप चाहते हो कि आप बैलेंस में रहें, लेकिन समवेयर आप फिर से इम्बैलेंस हो जाते हो, ठीक है। कुछ दिन तक आप बैलेंस में रहते हो, फिर आप इम्बैलेंस होते हो, फिर आप अपने आप को बैलेंस करते हो, फिर आप इम्बैलेंस हो जाते हो। ऐसी एक एनर्जी आपकी जो थी, मुझे दिख रहा है कि दो हज़ार तेईस एंटर करते करते में आप मतलब कुछ दिन you know कुछ दिनों के पार होते ही आप बहुत बहुत लोग बहुत बैलेंस में आ जाएंगे, बहुत एक्शन ओरिएंटेड हो जाएंगे। एक्शन ओरिएंटेड that means कि आप अपने लाइफ के एवरी फेज में, every areas of your you know life आप एक्शन ओरिएंटेड हो जाएंगे। अपने फाइनेंस पर अगर आप फोकस नहीं थे तो आप बहुत ज़्यादा फाइनेंस पे अपने फोकस करेंगे। स्टडीज़ पे अगर आप फोकस नहीं थे तो आप अपने स्टडीज़ पे फोकस करोगे। आप you know जो भी चीज़ें लैकिंग थी आप में, वो सबको आप बैलेंस करते मुझे दिख रहे हो, ठीक है। क्योंकि the chariot की एनर्जी यहाँ पे जो हमें बताती है ओवरकमिंग ऑब्स्टिकल्स, मतलब कोई भी ऑब्स्टिकल आपके लाइफ में थी, कोई भी लैकिंग में आप थे, लैकिंग कॉन्शियसनेस में अगर आप थे, आप वो सब चीज़ बैलेंस करने वाले हो। सक्सेस बहुत ज़्यादा मिलेगी आपको दो हज़ार तेईस में आपके लव लाइफ में, क्योंकि हम अभी लव लाइफ देख रहे हैं, तो बहुत सक्सेस मिलेगी आपको कि अपने लाइफ के सा, सारे एस्पेक्ट्स में आप जो है बहुत ज़्यादा एम्बिशियस हो जाओगे, बहुत डिटर्मिनेशन के साथ आप अपने लाइफ को आ, देखोगे। उसके बाद will power आप में बहुत ज़बरदस्त will power आप देखोगे। जो भी काम आप करना चाहते हो आपका सेकंड थॉट नहीं होगा कि वो काम होगा या नहीं होगा, ये, ये मैं कर पाऊँगी नहीं कर पाऊँगा, ऐसी एनर्जी आप में नहीं होगी। बस करना है और करना है, ऐसी एनर्जी आप में होगी, ठीक है। um, बहुत ज़्यादा अपने आप में कंट्रोल आप लेके आ जाओगे जो अभी आप में नहीं है। अभी आप इम्पेशेंट होते हो, अभी आप में कंट्रोल नहीं आता है, जो चीज़ें आप नहीं करना चाहते हो वो भी आप कर जाते हो कई टाइम, तो आप में बहुत एक कंट्रोल आप देखोगे दो हज़ार तेईस में। सेल्फ डिसिप्लिन में आ जाओगे। जो लोग अभी डिसिप्लिन में नहीं है वो बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन में आ जाओगे। अपनी रूटीन को फॉलो करना, अपने you know अपने लाइफ के बाकी सब रूटीन के साथ अपने स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस को फॉलो करना, या जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में इंपॉर्टेंट है, जो आपकी सेल्फ ग्रोथ के लिए है, आप वो काम ज़रूर करोगे, ठीक है। ऐसा मुझे दिख रहा है। um, बहुत हार्डवर्क भी करते दिख रहे हैं मुझे, बहुत फोकस हो जाएंगे आप, जो भी चीज़ आपको चाहिए uh, उसमें बहुत ज़्यादा फोकस्ड होंगे आप, ठीक है, ऐसा दिख रहा है मुझे। um, व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है, मतलब जैसे जैसे आपके you know months पार होते जाएंगे दो हज़ार तेईस एंटर करने के बाद आपका एक आपके लव लाइफ में एक साइकिल चल रहा है, जो एक पैटर्न चल रहा है, जो वो पैटर्न ब्रेक हो जाएगा, एक साइकिल कंप्लीट होगा, ठीक है। um, जो भी कर्मा आपने अच्छे किए हैं उसको उसका उसके अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे और आपके पार्टनर ने जो जो कर्मा किए हैं उनको उनके रिजल्ट मिलेंगे, अच्छे हों बुरे हों जो भी हों, ठीक है। ऐसा दिख रहा है मुझे। जो भी एफर्ट आपने लगाए हैं वो सब you know अभी पे ऑफ होने वाला है आपको। जो भी एफर्ट आपने लगाया है सब वो आपको मिलने वाला है, ऐसा दिख रहा है मुझे। आ, मुझे दिख रहा है कि टू ऑफ स्वॉर्ड्स जो है वो ऑब्स्टिकल में है, मतलब अब आपको क्लियरिटी you know आप और इल्यूशन में आप नहीं रहना चाहते हो और और कंफ्यूजन में आप नहीं रहना चाहते हो, आपको क्लैरिटी मिल गई है, ऐसा दिख रहा है मुझे, ठीक है। बहुत क्लियर हो अपने सारे विजन में, बहुत फोकस हो अपने लाइफ में, अपने लव लाइफ में, क्या करना है, कैसे करना है, कैसे आगे लेके जाना है, नहीं जाना है या फिर क्या करना है, ये क्लियरिटी आपको मिल गई है। और बहुत um, हद तक मुझे आपका लव लाइफ बहुत हद तक you know एक रिफ्रेश एक स्टार्ट होता दिख रहा है मुझे, ठीक है। एक रिफ्रेशमेंट दिख रही है मुझे। Ten of cups overall energy है और soulmate की एनर्जी है, so very beautiful you know. Cancer, Scorpio, Pisces की एनर्जी है ये। And you know Cancer, Scorpio, Pisces बहुत स्ट्रांगली uh, दिख रहा है मुझे, ठीक है। um, टू ऑफ कप की टू ऑफ कप्स की एनर्जी है, तो जिस तरह से मिररिंग इफेक्ट है ये आपके पार्टनर के साथ, ठीक है। जैसे आप बिहेव करोगे वैसे वो बिहेव करेंगे, जैसे आपकी फीलिंग होगी वैसे ही उनकी फीलिंग होगी। तो आपको अपनी फीलिंग्स, अपने थॉट्स पे बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की ज़रूरत होगी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में, क्योंकि जैसा आप बिहेव करेंगे वैसा ही वो बिहेव करेंगे आपको देख के, ठीक है। ये एक soulmate वाली एनर्जी है, रिकॉन्सिलेशन की एनर्जी है, ठीक है। एक्शन में है, मुझे दिख रहा है। तो बहुत लोगों का टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री स्टार्टिंग में ही मुझे लग रहा है कि बहुत लोगों का रिकॉन्सिलेशन होगा, ठीक है। मैं जनवरी का एक प्रेडिक्शन ज़रूर करूँगी आपके लव लाइफ के लिए। um, मुझे लग रहा है कि जनवरी में बहुत लोगों का you know reconciliation होगा, बहुत स्ट्रांगली मुझे दिख रहा है ये। सो, um, मुझे लग रहा है कि आपका लव लाइफ बहुत इम्प्रूव होता दिख रहा है मुझे, ठीक है। सेलिब्रेशन दिख रही है मुझे, थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे, हाँ, कम्युनिकेशन दिख रहा है, एक्शन दिख रहा है। <laughs> ओके, सो डेफिनेटली बहुत लोगों को कॉल मैसेजेस आ सकते हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के स्टार्ट में ही, जनवरी में ही, स्टार्टिंग डेज में ही मुझे लग रहा है बहुत लोगों का रिकॉन्सिलेशन पॉसिबल है, ठीक है। Uh, मुझे लग रहा है बहुत सारी खुशियाँ आपको मिलने वाली है, बहुत इम्प्रूव होगा रिश्ता आपका, ऐसा दिख रहा है मुझे, ठीक है। और ये सब कुछ डिपेंड करता है कि आप अपने ऊपर कितना काम कर रहे हो, ठीक है।
आप अपने ऊपर जो काम कर रहे हो उसका ही रिजल्ट आपको मिलेगा टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में। ये आप ऐसे समझ लें जैसे कि एक एग्ज़ाम देने के लिए जब आप बैठते हो, आप कितने प्रिपेयर हो एग्ज़ाम के लिए, आप किस तरह से एग्ज़ाम आप दिए हो, आपको पता है कि आपने कितना कितना कितनी आपने पढ़ाई की है और किस तरह से आपका एग्ज़ाम किया है, और उसी तरह से आपको रिजल्ट मिलता है ना। बस सेम वैसा ही होता है ये रिश्ता, स्पिरिचुअल कनेक्शन। जितना अपने ऊपर आप काम करते हो उसका रिजल्ट ही आपको मिलता है, ठीक है। सो, मुझे बहुत हद तक दिख रहा है कि बहुत खुशियों से भरा होगा, बहुत अच्छा होगा, बहुत अंडरस्टैंडिंग होगी दोनों में, आप दोनों में, आपके पार्टनर में और आपके आप में, इस रिश्ते को समझने में और you know और भी बहुत तरह से मुझे दिख रहा है कि बहुत अच्छा ग्रोथ होता मुझे दिख रहा है, ठीक है। तो बहुत लोगों को कमिटमेंट मिल सकता है अपने पार्टनर से, कोई स्टेबिलिटी मिल सकती है अगर पॉसिबल नहीं है आप लोगों की मैरिज, अगर पॉसिबल नहीं है जिन लोगों की, उनको एक स्टेबिलिटी ज़रूर मिल सकती है। आपके पार्टनर को भी ये रियलाइज़ हो सकता है कि you know आप के साथ अंडरस्टैंडिंग से उनको आगे जाना है और किस तरह से इस रिलेशन को आगे लेके जाना है। इस तरह की अंडरस्टैंडिंग आप दोनों में दिख रही है मुझे, ठीक है। आप में दिख रही है, अभी तो हम आपकी एनर्जी देख रहे हैं, आप में दिख रही है, ओके। सो मुझे बहुत पॉजिटिव चेंजेस लग रहे हैं ये आपके स्प्रेड में। Now player की एनर्जी है तो मुझे लग रहा है अभी कुछ लोग प्लेयर वाली एनर्जी में ज़रूर हो सकते हैं, ठीक है। कहीं और किसी और के साथ बात करना या फिर मूव ऑन करने की कोशिश करना या फिर किसी और से फ्लर्ट करना, किसी और से फ्रेंडशिप करना। मैं सबको ये नहीं बोलूँगी कि आप लोग सारे लोग जो हैं वो <laughs> फ्लर्ट कर रहे हैं दूसरों से, बिल्कुल नहीं। लेकिन आप इस एनर्जी से, क्योंकि बहुत हैवी एनर्जी है, किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है, बहुत ज़्यादा प्यार आपके मन में आपके पार्टनर के लिए है, जिसे कहते हैं ना कि भर भर के प्यार है आपके मन में, तो हम जानते ही हैं ना, आप लोगों के मन में बहुत प्यार है आपके पार्टनर के लिए। तो ये एक मतलब होता है ना ओवरफ्लोइंग इमोशन, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे होंगे आप, बहुत ज़्यादा you know ऐसा फील हो रहा होगा कि यार मतलब कहीं से कुछ भी एक अच्छा लगे, एक एनर्जी चेंज हो, उसके लिए हो सकता है कि आप अलग अलग लोगों से बात कर रहे हैं या फिर uh, किसी फ्रेंड से बात कर रहे हैं या फिर you know इस एनर्जी से निकलने के लिए कि बहुत ज़्यादा इमोशनल ना हो आप, बहुत ज़्यादा uh, रोने से आप बचे या फिर उस एनर्जी से आप बचे, इसलिए हो सकता है कि बहुत लोग जो हैं अभी you know इस uh, बहुत लोगों से बात करना चाहते हैं या फिर मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा हो सकता है, ठीक है। मूव ऑन की एनर्जी यहाँ पे नहीं दिख रही है मुझे, बट uh, एक होता है ना कि बात करके इस एनर्जी से निकले, उस तरह की एनर्जी मुझे जरूर दिख रही है, ठीक है। Now support, मैंने बोला ना कि आपकी एनर्जी बहुत बैलेंस होने वाली है और आप बहुत सपोर्ट करने वाले हो अपने पार्टनर को, ठीक है। um, और आपको भी ये चाहिए होगा कि आपके पार्टनर आपको सपोर्ट करें इस रिश्ते को you know बेहतर बनाने में, सुंदर बनाने में, उनका भी सपोर्ट रहे, उनका भी कॉपरेशन रहे, वो भी एफर्ट लगाएं, ऐसा दिख रहा है मुझे, ठीक है। चैरियट की एनर्जी है, बैलेंस की एनर्जी है, इसका मतलब बहुत बैलेंस्ड हो जाओगे आप, ठीक है, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में। देखिए soul contract, oh my goodness, just wheel of fortune को you know clarify किया है सोल कॉन्ट्रैक्ट। देखिए जब spiritualjourney में आप होते हैं तो आपका सोल कॉन्ट्रैक्ट होता है, ठीक है। आप सोल कॉन्ट्रैक्ट करके ही आप इस धरती पे आते हो। सोल कॉन्ट्रैक्ट होता है कि डिवाइन मस्कुलाइन जो है वो कार्मिक पैटर्न्स, जो भी कार्मिक उनके लाइफ में जो कार्मिक जो भी झटका उनको लगना होता है या फिर कार्मिक शॉक जो लगना होता है, फिर कार्मिक जो पेन उनको मिलना होता है, वो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो लेते हैं। और you know feminine की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो ले लेते हैं। लाइक फेमिनाइन को जो कार्मिक शॉक मिलने वाला होता है, कार्मिक पेन मिलने वाला होता है, वो भी वो ले लेते हैं अपने ऊपर। और जो फेमिनाइन एनर्जी होती है वो लेती है स्पिरिचुअल अवेकनिंग। ये कॉन्ट्रैक्ट होता है दोनों के बीच में। सो, आप देखते होंगे कि बहुत सारे मस्कुलाइन एनर्जी हमेशा थर्ड पार्टी में इन्वॉल्व होते हैं, वो इसलिए क्योंकि वो अपना कॉन्ट्रैक्ट करके वो आए हैं, आपके हिस्से का भी पेन वो ले रहे हैं और कार्मिक से हमेशा उन्हें तकलीफ ही मिलती है, है ना। तो ये एक कॉन्ट्रैक्ट वो करके आए हैं जो कि आपको क्लेरिफाई कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो जो भी सोल कॉन्ट्रैक्ट आप दोनों के बीच में था, लाइक uh, उनके लाइफ में जो भी कार्मिक पेन्स थे, जो भी पैटर्न्स थे, वो ब्रेक हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। कहीं ना कहीं वो कार्मिक से अब निकल के अपनी स्पिरिचुअल अवेकनिंग की तरफ अब वो प्रोग्रेस करेंगे और ये बहुत हद तक डिपेंड करता है आपकी एनर्जी पे। और एक बात मैं बता दूँ, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का जो टोटल होता है वो होता है सेवन, जो कि स्पिरिचुअल अवेकनिंग को बताता है, है ना, आ, केतु से रिलेटेड होता है वो। तो देखिए बहुत लोगों का you know massive awakening two thousand twenty three में आप देखोगे तो बहुत मस्कुलाइन जो कि स्पिरिचुअल नहीं थे वो भी आप देखोगे कि ना धीरे धीरे वो भी अब स्पिरिचुअल होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये इनका जो सोल कॉन्ट्रैक्ट था, जो कि कार्मिक जो पैटर्न्स थे, जो कार्मिक रिश्तों में ये इन्वॉल्व होते थे, ये अब उन सबको ब्रेक करेंगे और फिर धीरे धीरे इनकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग स्टार्ट होगी। स्टार्ट तो इनकी हो गई है, इनको सोल शॉक भी लगा इनको, you know, लेकिन सबका मैं नहीं बोल सकती हूँ ना, लेकिन बहुत लोगों का ये हुआ है, ठीक है। तो जिनका नहीं हुआ है उनका भी आप देखोगे टू थाउजेंड सेवन में, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में आ, वो लोग स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो रहे हैं जिनका जो बिल्कुल भी स्पिरिचुअल नहीं थे, ठीक है। तो ये है सोल कॉन्ट्रैक्ट, कुछ एक साइकिल आप लोगों का कंप्लीट हुआ है और नेक्स्ट जो साइकिल है वो बिगिन होने वाला है, ठीक है। आप में से कुछ लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में भी हो सकते हैं। एंड the major changes, कुछ मेजर चेंजेस आपके लाइफ में आएंगे, बहुत you know major changes होंगे जो, और आपको चॉइस दी जाएगी। अब होता ये है, डिवाइन बहुत टेस्ट करते हैं स्पिरिचुअल कनेक्शन में जो होते हैं, ठीक है। आपको बहुत टेस्ट किया जाएगा, आपकी अवेकनिंग हो जाएगी, आप बहुत बैलेंस हो जाओगे, आप अपने लाइफ को बहुत अच्छे से हैंडल करना स्टार्ट कर दोगे, अपने इमोशंस पे आप कंट्रोल करना स्टार्ट कर दोगे। अब आपको पीछे मुड़ के जब आप देखोगे, बहुत लोगों के साथ ये होगा और मुझे बताइएगा जिनके साथ भी ये होगा। अब आप जब पीछे मुड़ के देखोगे आपको अपनी पार्टनर की उतनी नीड नहीं होगी जितना आप अभी उन पे डिपेंड है, ठीक है। जब ऐसा होता है ना तो डिवाइन आपको टेस्ट करते हैं कि आपके लाइफ में अबंडेंस है, सक्सेस है, सब कुछ है, फाइनेंस you know बहुत फाइनेंशियल ग्रो करोगे आप, बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलेगी आपको, जो भी काम आप करोगे वहाँ आप सक्सेस होगे। उसके बाद आपको डिवाइन एक चॉइस देंगे कि आपको ये सब बस है कि अभी भी आपको आपके पार्टनर चाहिए, और ये चॉइस आपको लेना होगा, ठीक है।
ये चॉइस आपको लेने के लिए डिवाइन you know एक मेजर चेंज आपके लाइफ में लेके आएंगे। हो सकता है उस टाइम आपके लाइफ में कोई soulmate आए जो कि आपको बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट करे, बहुत ज़्यादा you know प्यार दे, केयर दे, जिससे कि आप उनके तरफ you know attract हो जाओगे आप, ऐसा, ठीक है। और उस टाइम आपको चॉइस दी जाएगी कि आपको क्या चाहिए, आपको आपको फिर वही आपके पार्टनर ही चाहिए या आपको या किसी और के साथ मूव ऑन करने के लिए आप रेडी हो, और इसमें आपको कोई गाइडेंस नहीं मिलेगी, ये चॉइस आपकी होगी, ठीक है। और जो भी आपको चाहिए होगा उसके लिए आपको मैनिफेस्ट करने की ज़रूरत होगी, ठीक है। देखिए, मेक अ चॉइस का मतलब एक और भी चीज़ है कि आपको क्या चाहिए, जो भी चीज़ चाहिए आपको, जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो उसके लिए पहले एक चॉइस आप डिसाइड करें कि आपको चाहिए क्या। बहुत लोग बहुत लोगों को मैंने देखा है कभी मैनिफेस्ट करते हैं कि उनके पार्टनर आ जाए और थोड़े दिन के बाद उनका मैनिफेस्टेशन चेंज हो जाता है। तो इस तरह से आप डाउट की एनर्जी जो है वो यूनिवर्स में आप सेंड कर रहे हो, जिससे कि आपका मैनिफेस्टेशन जो है, आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी नहीं होती है, ठीक है। तो पहले मेक अ चॉइस, पहले आप चॉइस बना लें आपको चाहिए क्या, और उसके बाद आप मैनिफेस्ट करें, ठीक है। तो एक बहुत चेंजेस, एक बहुत बड़ी चेंज आपकी लाइफ में आएगी और you know मुझे लगता है कि वहाँ भी आपको क्लैरिटी मिलेगी बहुत ज़्यादा कि करना क्या है आपको उस चेंजेस से, उस उस मेजर चेंजेस से, ठीक है। आ, अपने पार्टनर के साथ बहुत फ्लर्ट करते मुझे दिख रहे हो आप टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में, फिर से वो रिफ्रेशमेंट, फिर से वो you know bubble phase आता मुझे दिख रहा है। तो मुझे बहुत अच्छी दिख रही है आपकी एनर्जी, ठीक है, बहुत <laughs> रोमांटिक, बहुत बैलेंस्ड, बहुत फोकस्ड, एम्बिशियस बहुत दिख रहे हो। आपके पार्टनर की एनर्जी हम चेक करेंगे, आपकी आपके पार्टनर की एनर्जी क्या है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में। डिवाइन प्लीज़ गाइड, क्या है मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की एनर्जी मेरे व्यूअर्स के लिए टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में क्या होने वाला है इन दोनों के बीच? मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की एनर्जी, डिवाइन प्लीज़ गाइड, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की एनर्जी मेरे व्यूअर्स के लिए क्या होने वाली है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में। Please guide divine, my angels, my spirit guides, talk to me please, please guide divine. मेरे व्यूअर्स के मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की एनर्जी मेरे व्यूअर्स के लिए क्या होने वाली है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में, क्या फीलिंग्स उनकी होगी मेरे व्यूअर्स के लिए, क्या बदलाव इनके रिश्ते में आएगा। Divine please guide, one more time please. Again, wow, chariot, my goodness. <laughs> Six of Pentacles. Oh my God, I love it. <laughs> Oh my goodness. Page of Pentacles. Okay. Three of Swords जो कि है obstacle में. Okay. The Moon and the World. वाह, क्या बात है। हाँ, आपके पार्टनर की एनर्जी um, अच्छी है, बैलेंस्ड है, बट स्टिल सिक्रेटिव है, ठीक है। अभी भी कुछ अंदर रखा है उन्होंने, मतलब, लेकिन फिर भी मुझे लग रहा है कि बहुत अच्छी है एनर्जी, बहुत पॉजिटिव दिख रहा है मुझे, ठीक है। Divine please guide. ऐसे भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों के पार्टनर जो हैं वो सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा you know famous हो सकते हैं, ठीक है, फेमस पर्सनालिटी हो सकते हैं, बहुत फैंस फॉलोअर्स हो सकते हैं उनके, ऐसा भी मुझे दिख रहा है कुछ लोगों के लिए। या फिर आप लोगों के, आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनके बहुत फैंस फॉलोअर्स हैं जो कि सोशल मीडिया में बहुत एक्टिव हैं, you know reels और ये सब जो बनाते हैं उसमें, या फिर कुछ भी यूट्यूब चैनल हो सकता है आपका या फिर आपके पार्टनर का, ठीक है। एनर्जी बहुत अच्छी है आपके पार्टनर की, मुझे बहुत पॉजिटिव लग रहा है, ठीक है। Divine please guide, my dear divine, my angels, my spirit guides, please guide. One more time please. Infatuation, reaching conclusion, forgiveness, <laughs> conflicts, awakening. Wow.
and true love. वाह, क्या बात है, अमेजिंग अमेजिंग अमेजिंग। आपके पार्टनर की एनर्जी बहुत अच्छी लग रही है मुझे, <clears throat> बहुत बैलेंस में है आपके पार्टनर भी। दो हज़ार तेईस में आप देखोगे कि you know balance में आ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं आपके साथ स्पिरिचुअल होने की। um, बहुत कुछ डिस्कस करोगे आप लोग स्पिरिचुअल मैटर्स, you know, ऐसा मुझे दिख रहा है। Divine, some more guidance please, divine, some more guidance please, divine, some more guidance please, one more time please. Existence, possibilities, moment to moment, stress, oh my God, experiencing and the burden. एक और डेक ले लेती हूँ मैं, हाँ। <clears throat> Some more guidance please, divine, some more guidance please, some more guidance please, divine, one more time please. <clears throat> Dissipating, completion, release, creation, isolation and passion. Okay, मुझे आप लोगों के पार्टनर के साइंस जो दिख रहे हैं वो Cancer, Taurus, Aries and Pisces दिख रहे हैं, ठीक है। नंबर्स जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आप लोगों के लिए वो है one two seven three six. ये नंबर्स इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आप लोगों के लिए, डेट ऑफ बर्थ में हो सकता है या फिर कोई इंपॉर्टेंट डेट हो सकता है आप लोगों के लिए, ठीक है।
नाउ मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर भी जो है इस रिश्ते में दो हज़ार तेईस में साल में आप देखोगे आपके पार्टनर बहुत एफर्ट लगा रहे हैं, इक्वल गिव एंड टेक का रिश्ता वो चाहते हैं, ठीक है। अपनी तरफ से वो एफर्ट लगाना चाहते हैं और चाह रहे हैं, आ, ऐसा दिख रहा है मुझे। अभी की एनर्जी मुझे उनकी दिख रही है बहुत बैलेंस्ड। मुझे ये दिख रहा है कि you know आपके पार्टनर अभी बैलेंस में है, जो एनर्जी में आप आने वाले हैं दो हज़ार तेईस में, अभी आपके पार्टनर मुझे वैसे दिख रहे हैं, ठीक है। तो अभी की एनर्जी उनकी मुझे बैलेंस में दिख रही है, ठीक है। या फिर ये हो सकता है कि स्टार्टिंग जो दो हज़ार तेईस का स्टार्टिंग है उसमें आप इनकी एनर्जी बहुत बैलेंस देखोगे। ये चैरियट की एनर्जी है, मतलब ये इंसान भी सक्सेस चाहते हैं, विक्ट्री चाहते हैं आपके साथ, बैलेंस चाहते हैं आपके साथ। इनको भी पता है कि दोनों आप बैलेंस रहेंगे तो ही ये रिश्ता आगे you know peacefully smooth जा सकेगा, ठीक है। ऐसा दिख रहा है मुझे। आ, बहुत ज़्यादा अपनी एनर्जीज पे काम करते ये दिख रहा है मुझे। आ, बहुत ज़्यादा इक्वल गिव एंड टेक का रिश्ता ये चाहेंगे। कहीं ना कहीं मैंने बोला ना कि इनकी अवेकनिंग स्टार्ट होगी। देखिए अवेकनिंग का कार्ड भी है, इनकी अवेकनिंग स्टार्ट होगी और इनकी ही नहीं मैसिव अवेकनिंग होगी दो हज़ार तेईस में, ठीक है। और जो भी लोग कार्मिक लोगों के साथ जो बंधे हुए थे, बहुत लोग कार्मिक अपना पैटर्न जो है वो ब्रेक करेंगे, कार्मिक रिश्तों से ब्रेक करेंगे जो कि उनको नहीं सर्व कर रहे थे अच्छा, उनसे ब्रेक करेंगे और उसके बाद वो अपने स्पिरिचुअल पाथ पे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ऐसा दिख रहा है मुझे। इक्वल गिव एंड टेक ये चाहते हैं इंसान, विक्ट्री चाहते हैं आपके साथ, ठीक है। uh, मुझे बहुत लोगों को सॉलिड कमिटमेंट मिलता दिख रहा है, बहुत लोगों की मैरिज पॉसिबल हो सकती है अगर आप लोग बहुत दिन से स्ट्रगल कर रहे हैं, अगर आपके पार्टनर्स जो हैं वो डिनाई कर रहे थे इस रिश्ते में और you know अपने इस रिश्ते में ज़्यादा एफर्ट नहीं लगा रहे थे, तो आप देखोगे आने वाले साल में ये इंसान अपनी तरफ से एफर्ट लगा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से, ठीक है। इनकी एनर्जी ऐसी है कि ये थोड़ा सा करते हैं और ये दिखाते इतना है, है ना, सोचते हैं कि मैंने इतना किया, तो <laughs> ये आ, इनका एफर्ट आप देखोगे, ठीक है, दो हज़ार तेईस में। um, बहुत मुझे लग रहा है कि ऐसा भी हो सकता है कि आप लोग एक साथ मिलकर कोई बिजनेस कर सकते हैं अपने अपने पार्टनर के साथ, ऐसा हो सकता है, क्योंकि पेंटिकल्स का कार्ड है तो इसलिए ये इंसान जो है आपको एक स्टेबिलिटी ज़रूर देंगे फिजिकल वर्ल्ड में, ठीक है। अभी आप बहुत लोग फाइव डी में अपने पार्टनर से कनेक्टेड फील करते हो, लाइक सोल टू सोल आप कनेक्टेड फील करते हो, भले थ्री डी में वो कैसा भी बिहेव कर रहे हैं आपके साथ, बट आपको पता है कि समवेयर वो कनेक्टेड है आपसे, ठीक है। तो ये इंसान थ्री डी में फिजिकल वर्ल्ड में आपको कोई कमिटमेंट दे सकते हैं, मैरिज हो सकती है पॉसिबल, क्योंकि बहुत सारे कार्ड्स हैं, ठीक है। Good news, you know good news से भरा हुआ है, मेरे को <laughs> ऐसा लग रहा है ये साल आपका, ठीक है। um, एक बैलेंस क्रिएट करेंगे, एक इक्वालिटी लेके आएंगे ये इंसान, ये एफर्ट लगाने की कोशिश करेंगे बहुत, ठीक है। इनका इनका एफर्ट आपको देखने को मिलेगा। एक गुड न्यूज़ मुझे दिख रहा है और अगेन it is pentacle का कार्ड है, तो इसका मतलब कि अर्थली फिजिकल वर्ल्ड में कुछ ऐसा गुड न्यूज़, कोई स्टेबिलिटी आपको मिल सकती है, ठीक है, एक सॉलिड फाउंडेशन मिल सकता है। uh, कोई बिजनेस मैंने बोला ना स्टार्ट कर सकते हो आप दोनों, या फिर uh, कुछ you know financial gain हो सकते हैं आप दोनों को, ऐसा हो सकता है, ठीक है। ये इंसान अब चाहेंगे कि you know अपने रिश्ते को कैसे बेहतर करे, इसके लिए ये इंसान जो है कोई कोर्स कर सकते हैं, कोई काउंसलिंग uh, करवा सकते हैं, किसी टैरो कार्ड से you know tarot card reader को अप्रोच कर सकते हैं ये, आ, उनसे रीडिंग ले सकते हैं ये, या फिर किसी रिलेशनशिप काउंसलर से ये इंसान अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं। कुछ एक ऐसा ये करेंगे ताकि ये रिश्ता स्मूथ जाए आपके साथ, ठीक है, ऐसा दिख रहा है मुझे। um, बहुत ज़्यादा you know इस रिश्ते पे कैसे इसको डेवलप, कैसे इसको आगे इम्प्रूव करना है, कैसे बेहतर करना है, इसके बहुत सारे प्लान्स ये सेट करते मुझे दिख रहे हैं इस टाइम, ठीक है, मतलब आने वाले समय में। कंसिस्टेंट रहेंगे बहुत ज़्यादा, ऐसा नहीं कि ऑन एंड ऑफ बहुत ज़्यादा होगा आपके बीच, या फिर सेपरेशन जो छः छः महीना साल साल का सेपरेशन होता है, दो दो तीन तीन महीने का सेपरेशन होता है, वो सब बहुत हद तक मुझे कंट्रोल होता दिख रहा है, बहुत हद तक मुझे ख़त्म होता दिख रहा है, ठीक है। कंसिस्टेंसी में आओगे आप दोनों, बहुत ज़्यादा एक दूसरे को समझोगे, अपनी बातों को एक दूसरे के सामने रखोगे, एम्बिशियस हो जाओगे इस रिलेशन को लेके, इस डेडिकेटेड हो जाओगे इस रिश्ते को लेके। दोनों आप लोग लॉयल होते दिख रहे हैं, आपके पार्टनर मुझे बहुत ज़्यादा आपके ऊपर डिपेंड होते दिख रहे हैं, मुझे बहुत ज़्यादा ऐसा दिख रहा है मुझे, ठीक है। तो ये इंसान जो है बहुत कुछ ट्राई करेंगे, बहुत कुछ ये इंसान you know <laughs> improve करने की कोशिश करेंगे ज़रूर, लेकिन इनमें एक इमेच्योरिटी ज़रूर आप देखोगे, ठीक है। <laughs> या तो ये इंसान आप मतलब कुछ लोगों के पार्टनर जो है आपसे एज में छोटे हो सकते हैं, और अगर नहीं है तो एक इमेच्योरिटी इनमें ज़रूर रहेगी, ठीक है। लेकिन ये इमेच्योरिटी के साथ भी ये कोशिश करेंगे कि इस रिश्ते को बेहतर करें। इमेच्योर एनर्जी इनमें रहेगी, बात बात में गुस्सा हो जाना, you know इस तरह की एनर्जी रहेगी, जैसे छोटे बच्चों की एनर्जी होती है वैसे होगी, लेकिन ये कोशिश करेंगे कि you know सब कुछ बैलेंस में रहे और ऑन एंड ऑफ ना हो, अपने गुस्से पर कंट्रोल करेंगे, ऐसा दिख रहा है मुझे, ठीक है। बहुत अपने आप अपने तरफ से बहुत ट्राई करते मुझे दिख रहे हैं इंसान, ठीक है। मुझे कुछ लोग ऐसा दिख रहा है कि you know अपने कार्मिक पार्टनर से डिवोर्स लेते दिख रहे हैं मुझे कुछ लोग, कुछ लोगों के का डिवोर्स हो सकता है यहाँ पे, ठीक है। uh, अगर आपके पार्टी थर्ड पार्टी अगर आपके पार्टनर थर्ड पार्टी में थे, थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट अगर आप में अगर कुछ लोगों में है तो वो you know वो थर्ड पार्टी से मूव ऑन करते मुझे दिख रहे हैं और You know आपके साथ आगे बढ़ते मुझे दिख रहे हैं, ठीक है। एक ये सिनेरियो हो सकता है कुछ लोगों के लिए पॉसिबल है, ठीक है। कुछ लोगों के लिए ये इंसान जो है, जो भी ग्रीफ इनके अंदर है, पेन है, या फिर तो होता है ना बात करते करते आ, फिर आर्ग्यूमेंट होने लगते हैं आपके और फिर फाइट कॉन्फ्लिक्ट्स होती है, वो चीज़ पास्ट की भी कुछ चीज़ों को इन्होंने बहुत ज़्यादा होल्ड करके रखा है और ये रिलीज़ करेंगे अब, ठीक है। क्योंकि ये कार्ड ऑब्स्टिकल में आया है तो इसका मतलब ये है कि ये इंसान वो जो पेन और ग्रीफ जो इनके अंदर है, जो इनसिक्योरिटीज़ इनके अंदर है, जो पास्ट के जो भी एक्सपीरियंसेस इन्होंने होल्ड करके रखे हैं, उनसे इनको बहुत तकलीफ़ हो रही है। और वो ये अब ये जो इंसान है उन पेन उन जो पेन्स है, वो हार्ट अटैक जो है इनका, उनको वो रिलीज़ करना चाहते हैं, ठीक है। और ये रिलीज़ करेंगे आगे जाके, ठीक है। मैंने बोला ना किसी से ये काउंसलिंग करवा सकते हैं अपनी, और काउंसलिंग के दौरान में भी ये इनर वर्क करेंगे या फिर कुछ ऐसा करेंगे जिनसे कि इनका बहुत सारा पेन जो है जो इन्होंने होल्ड करके रखा है वो सब ये रिलीज़ करेंगे और ये फ्री होंगे अंदर से, ठीक है। ऐसा दिख रहा है मुझे। नाउ मुझे दिख रहा है कि ये इंसान आपको आपके लिए बहुत इनसिक्योर होंगे ये इंसान टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में, क्योंकि आपकी एनर्जी जो है वो बहुत अलग है, मतलब ऐसी ही है, आप भी बैलेंस में ही हो, लेकिन आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, बहुत बैलेंस होते मुझे दिख रहे हो। तो आपकी एनर्जी देख के ये इंसान आपको देखिए बहुत इनसिक्योरिटी इनसिक्योरिटी इनके अंदर बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है। um, हमेशा आपको खो देने का एक डर इनके अंदर होगा। um, आपको ये ये स्टार जैसा देखते हैं, ठीक है। आपके बहुत हो सकते हैं फैंस फॉलोइंग हो, बहुत सारे आपके you know admirers बहुत हों आपके, तो आपको कोई कॉम्प्लीमेंट करता है या फिर आपको आपके you know social media में जब आप फोटो अपलोड करते होंगे तो बहुत सारे लोग कमेंट्स करते होंगे, या फिर you know इस तरह का कुछ ये देखते हैं और ये इनसिक्योर फील करते हैं। इनको लगता है you know कि आप इनको छोड़ दोगे, आप इनको छोड़ के आगे बढ़ जाओगे, या थोड़ा सा डिपेंडेबल होंगे ये टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में, मुझे ऐसा दिख रहा है, ठीक है, आपके ऊपर, जो कि अच्छी एनर्जी नहीं है। चाहे आप उनके ऊपर डिपेंड हो या ये इंसान आपके ऊपर डिपेंड हो, ये अच्छी एनर्जी नहीं है। को डिपेंडेंसी की एनर्जी अच्छी नहीं है, ठीक है। इसमें हमेशा पेन ही होता है, तो इसलिए ये इंसान थोड़ा सा ऐसा बिहेव कर सकते हैं, ठीक है। या हो सकता है कि ये इंसान जो है इनके बहुत फ़ैन फॉलोइंग हो सकते हैं आ, कुछ लोगों के लिए, ठीक है। अलग अलग आपके सिचुएशन अलग अलग हैं और अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग चीज़ें रेजोनेट करेंगी। ये इंसान हो सकता है कि बहुत ज़्यादा इनके फ़ैन फॉलोइंग्स हैं सोशल मीडिया में, कहीं ये अपना वीडियो अपलोड करते होंगे या फिर इस तरह का कुछ ऐसा होगा कि जिससे इनके बहुत सारे फ़ैन फॉलोइंग्स, बहुत एडमायर्स इनके हैं और ये एक स्टार वाले एक फीलिंग में ये रहते हैं, ठीक है। एक स्टार हो सकते हैं ये, या फिर इनको बहुत नेम फेम मिल सकता है आगे जाके, या फिर ये आपके साथ भी हो सकता है, वाइस वर्सा हो सकता है, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा स्टार वाले एक पोजीशन में ये देखते हैं, आपके बहुत चाहने वाले हो सकते हैं, आपके फ़ैन फॉलोअर्स बहुत हो सकते हैं, आपके एडमायर्स बहुत हो सकते हैं और आपको एक स्टार के जैसे वो देखते हैं, ठीक है। और आगे भी वैसे ही देखेंगे वो आपको टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में। ये इंसान के साथ आपका you know मुझे <laughs> बहुत स्ट्रांगली दिख रहा है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ना ये स्प्रेड, बहुत अंदर से मुझे बहुत पॉजिटिव लग रहा है, बहुत खुशी हो रही है। देखिए the world की एनर्जी है ये, the world means दुनिया भर की खुशियाँ, ठीक है, और ये ओवरऑल एनर्जी है आपकी दोनों की, ठीक है। ओवरऑल मतलब um, दुनिया भर की खुशियाँ, लाइक बहुत लोगों को कमिटमेंट मिल सकता है दो हज़ार तेईस में, बहुत लोगों की मैरिज पॉसिबल हो सकती है, एंगेजमेंट हो सकती है, एक स्ट्रॉन्ग स्टेबिलिटी मिल सकती है आपके पार्टनर से। बहुत लोग ट्रैवल कर सकते हैं अपने पार्टनर के साथ, और एक ट्रैवल नहीं, मुझे बहुत सारे ट्रैवल्स दिख रहे हैं, ठीक है, ऐसा दिख रहा है मुझे। अगेन uh, मैं कहूँगी एक सर्कल, uh, एक साइकिल जो है आप लोगों को कंप्लीट हुआ है और एक नेक्स्ट चैप्टर में आप लोग टैप इन करने वाले हो, ऐसा दिख रहा है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है आप लोग में से कई लोगों का, बहुत लोगों का, ठीक है, ऐसा दिख रहा है मुझे। ओवरऑल जो एनर्जी है वो बहुत सारी खुशियाँ, दुनिया भर की खुशियाँ, ऐसी एक एनर्जी है, ठीक है, ऐसा दिख रहा है मुझे ना। मैंने कहा ना कि आपके जो पार्टनर है अभी उनको ऐसा लग रहा है कि आपकी एनर्जी ऐसी है कि उनको लग रहा है कि कहीं सब कुछ इन्फैचुएशन तो नहीं था, कहीं सब कुछ इनकी तरफ से ही था, या फिर एक अट्रैक्शन था आप दोनों के बीच, इतना इतना you know सच्चा प्यार नहीं था, ऐसा तो नहीं था, ऐसी एक एनर्जी दिख रही है। बट मुझे दिख रहा है कि ये इंसान बैलेंस कर रहे हैं खुद को, अपने माइंड, अपने बॉडी, अपने सोल को एक बैलेंस में लेके आ रहे हैं। ये ये एक एक रीचिंग कंक्लूजन, ये कंक्लूजन में पहुंचेंगे इंसान जब इनकी एनर्जी ऐसी होगी, ठीक है, इक्वल गिव एंड टेक वाली। फॉरगिवनेस चाहते हैं ये आपसे, ये चाहते हैं कि आप इनको माफ़ करें, आप इनको माफ़ करें और ये आपको माफ़ करें। जो भी चीज़ें आप दोनों के बीच में हुई थी, जो भी गलतियाँ आप दोनों ने की थी, उन सबको ये इंसान हील करेंगे अभी, ठीक है। आ, इनको ये समझ में आ गया है, आ रहा है कि you know जो भी चीज़ें हमारे अंदर नेगेटिविटीज़ हैं या फिर हम जब लोअर वाइब्रेशन में होते हैं तो ही आ, आ, हमारा झगड़ा होता है, हमारा फाइट कॉन्फ्लिक्ट्स होता है, ठीक है। तो ये अपने एनर्जीज़ को राइज करने की कोशिश करेंगे, अपनी अवेकनिंग ये इंसान you know consciously करेंगे, मुझे ऐसा दिख रहा है, ठीक है। कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं आपके आपके पार्टनर के बीच या आपके पार्टनर आपके पार्टनर आपके थर्ड पार्टी के बीच, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं और ये इंसान उस कार्मिक साइकिल से, उस कार्मिक पैटर्न से, पार्टनर से मूव ऑन कर सकते हैं, ठीक है, बहुत लोगों के लिए पॉसिबल है। अवेकनिंग ये इंसान ज़रूर अपना कॉन्शियसली अवेकनिंग करेंगे इंसान, uh, ऐसा दिख रहा है मुझे, ठीक है। ये चाहते हैं अब ये कि अवेकन हो ये। एंड ट्रू लव, इनको पता है कि ये आपके साथ जो है um, इनका जो ये प्यार जो है um, ये बहुत you know आत्मिक प्यार है, ये ये कोई ऐसा प्यार नहीं है कि आज इनसे हो जाए कल उनसे हो जाए, ऐसा नहीं है, ये एक आत्मिक आत्मा का प्यार है और ये इंसान बहुत अच्छे से समझेंगे इस चीज़ को। दो हज़ार तेईस में इनकी एनर्जी ऐसी होगी, you know soulmate वाली एनर्जी आ जाएगी इनकी, आ, एक बहुत अच्छी एनर्जी में ये इंसान टैप इन करने वाले हैं, ठीक है। New dress, new door opening, sorry new door opening, बहुत सारे न्यू डोर्स ओपन होंगे, ठीक है, बहुत सारे डोर्स, बहुत सारे पॉसिबिलिटीज़ आप लोगों को दिखेंगे। कमिटेड रिलेशनशिप, तो मैंने बोला ना कि बहुत लोगों का कमिटमेंट मिल सकता है आपके पार्टनर से, बहुत लोग स्टेबल रिलेशनशिप में आ सकते हैं, ठीक है।
एग्जिस्टेंस, uh, बहुत सारे साइंस, बहुत सारे सिंक्रोनिसिटीज़ इनको मिल रहे होंगे और इनको ऑलरेडी पता है कि ये एक स्पिरिचुअल कनेक्शन में है, और नहीं पता है तो ये दो हज़ार तेईस में इनको बहुत अच्छे से ये समझ में आने वाला है कि ये इनको अपनी स्पिरिचुअल अवेकनिंग करनी है और ये कॉन्शियसली, मैंने बोला ना कि ये करेंगे, ठीक है। पॉसिबिलिटीज़, ये इंसान अब इस रिश्ते को बचाने के लिए सारे पॉसिबिलिटीज़ को चेक करेंगे, ठीक है। आगे जाके आप देखोगे जैसे जैसे दो हज़ार तेईस में आप टैप इन करोगे और जैसे जैसे दिन पार होते जाएंगे आप देखोगे इंसान, ये इंसान जो है ये ट्राई कर रहे हैं, ये कोशिश कर रहे हैं, ये अपनी अपना हंड्रेड परसेंट लगाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। हालांकि ये इतना लगाते हैं, इतना एफर्ट लगाते हैं और इनको लगता है कि इन्होंने हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट लगाया है, बट this time ये ट्राई करेंगे, ठीक है। मोमेंट टू मोमेंट, ये इंसान आपके साथ हर एक लम्हा को जीना चाहते हैं, ठीक है। अपने लाइफ के हर एक लम्हे को आपके साथ एंजॉय करना चाहते हैं, एक बैलेंस वे में, एक इक्वालिटी में, you know equal give and take में uh, करना चाहते हैं। ये सब इनकी फीलिंग्स है और इनकी फीलिंग्स एक्शन तभी होगी जब आप लोग बैलेंस होंगे पूरी तरह से, ठीक है। देखिए होता यह है कि जब हमारी एनर्जी, जब हमारी वाइब्रेशन जब हमारी लो होती है, हमारी जब फ्रिक्वेंसी लो होती है, हम उन्हीं लोगों को अट्रैक्ट करते हैं जो कि हमारे फ्रिक्वेंसी के होते हैं। तो इस टाइम पे बहुत पॉसिबिलिटीज़ होती है कि हम कार्मिक लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं जब हमारी वाइब्रेशन लो होती है। जब हम हाई वाइब्रेशन में होते हैं तो हम अपने हम वैसे लोगों को ही अट्रैक्ट करते हैं, और जब आप हाई वाइब्रेशन में होते हैं आपके पार्टनर ऑटोमेटिकली उस वाइब्रेशन में आ जाते हैं, क्योंकि आप दोनों दूसरे को मिरर कर रहे हैं। आप दोनों you know बहुत सारे चक्रास आप लोग, आप सोल, आप लोग एनर्जीज आप लोग आप लोग शेयर करते हो, ठीक है। तो इसलिए ये इंसान की फ्रिक्वेंसी ऑटोमेटिकली हाई हो जाएगी जब आपकी फ्रिक्वेंसी हाई होंगी। तो इनकी फीलिंग्स मुझे बहुत अच्छी दिख रही है। अब जो रिजल्ट है वो आपके एनर्जी पर डिपेंड करती है, ठीक है। आप सिर्फ सोचोगे कि नहीं आ जाए आ जाए हम सब ठीक कर लेंगे, आ जाए, नहीं होगा, ठीक है। स्पिरिचुअल कनेक्शन है, अपने ऊपर बहुत काम कीजिए, बहुत इनर वर्क कीजिए, तब जाके आपका रिश्ता एक बैलेंस में आएगा, ठीक है। ये इंसान अभी बहुत चाह रहे हैं कि एक बैलेंस में आए, एक मोमेंट टू मोमेंट ज़िंदगी के हर लम्हे को आपके साथ you know बिताएं, ये बैलेंस में खुशियों से प्यार से बिताएं, ऐसा इनको लग रहा है। स्ट्रेस एकदम क्लैरिफिकेशन जो है वो बहुत सुंदर है ना। ये भी हो सकता है कि डिवाइन जो है इनके लाइफ में ऐसे ऐसे स्ट्रेस, ऐसे ऐसी दिक्कतें लेके आएंगे कि ये इंसान को समझ में आएगा कि इनको आपकी तरफ बढ़ना है और कुछ चीज़ों को पीछे छोड़ के आपकी तरफ बढ़ना है, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि you know divine का कुछ ऐसा प्लान है, डिवाइन का कुछ ऐसा आ, कुछ ऐसा you know बनाया हुआ एक सिचुएशन होगा जिसमें ये इंसान फंसेंगे और ये इंसान का दिल टूटेगा, इन हार्ट ब्रेक होगा और ये इनको समझ में आएगा कि ये जो है आ, सिर्फ आपके लिए है और आपकी तरफ इनको बढ़ना है, ठीक है। ऐसी एक अवेकनिंग इनकी मुझे दिख रही है।
हाँ, यस, एक्सपीरियंस, बहुत कुछ एक्सपीरियंस करने वाले हैं ये इंसान। uh, जब अवेकनिंग शुरू होगी तो सच में बहुत कुछ एक्सपीरियंस करेंगे और इनको ये भी समझ में आएगा कि आपका इनके लाइफ में क्या रोल है और क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। और ये इंसान समझेंगे अब बहुत अच्छे से, ठीक है। बर्डन, कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो सकते हैं इनके ऊपर, ठीक है। कुछ ऐसा बर्डन हो सकता है कि जिनको ये छोड़ना चाहेंगे, जिनको ये ख़त्म करना चाहेंगे आपकी तरफ बढ़ने के लिए, वो बर्डन जो भी है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिनके जिनके चलते वो आपकी तरफ नहीं बढ़ रहे हैं, वो बर्डन को ये you know settle करेंगे अब चीज़ों को कि कैसे आगे क्या किया जाए, क्या you know effort लिया जाए, क्या एक्शन लिया जाए कि सब कुछ बैलेंस में ये कर सकें। ऐसे एक एक माइंडसेट में आते मुझे दिख रहे हैं इंसान, ठीक है। आइसोलेशन, मुझे लग रहा है कि you know कभी कभी जब जब इनकी अवेकनिंग होगी, अवेकनिंग का जब टाइम होगा, तब ये इंसान अपने आप को आइसोलेट करेंगे, क्योंकि बिल्कुल अवेकनिंग के नीचे एक्सपीरियंसिंग और एक्सपीरियंसिंग के नीचे आइसोलेशन का कार्ड आया है। तो ये एक टाइम ऐसा आएगा, एक टाइम ऐसा आएगा जब ये इंसान किसी से धोखा खाएंगे, अपने थर्ड पार्टी से, या फिर कार्मिक रिश्ता कोई ऐसा इनका है जो कि इनको बहुत बुरी तरह से हर्ट करेगा, और ये इंसान बिल्कुल you know isolate कर लेंगे, अपने आप को अकेला कर लेंगे, और ये उस टाइम एक्सपीरियंस करेंगे कि आप इनके लाइफ में क्या रोल प्ले करते हो, आपका इनके लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है, आपका मिलना क्यों था इनके लाइफ में, क्यों आपका आना था और आपके आने से इनके लाइफ में क्या क्या हुआ, ये सब कुछ ये you know बैठ के एक कंक्लूजन में आएंगे और उसके बाद इनकी अवेकनिंग होगी। ये इनका dark night of the soul period हो सकता है। Dark night of the soul जो होता है वो बीच बीच में आता है, जब इंसान भूल जाता है कि उसको अपने क्यों आया है वो इस लाइफ में और पर्पस क्या है उसका, तो फिर से उसको भगवान जो है, डिवाइन जो है, वो dark dark night of the soul में डालते हैं और फिर से वो इंसान रियलाइज़ करता है कि अच्छा मुझे ये करना है, और फिर से उसकी अवेकनिंग होती है, स्टार्ट होती है, और फिर से वो अपने ऊपर काम करता है और आगे बढ़ता है। तो मुझे ऐसा ही दिख रहा है कुछ सिनेरियो, ठीक है, कि इनका जो है हार्ट ब्रेक होगा कहीं से और उसके बाद ये इंसान पूरी तरह से आप पे, आपके पास, आपके फोकस होंगे और you know इस रिश्ते में बहुत कुछ ये इंसान एफर्ट लगाना चाहेंगे और बहुत आपके लिए कुछ करना चाहेंगे, ठीक है। मैंने बोला ना कि सोल कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो ऐसा ही होता है कि मस्कुलाइन एनर्जी जो है वो कार्मिक जितने भी पेन्स होते हैं वो उनके भाग में वो लेते हैं, इसलिए क्योंकि उनको पता है कि उनकी उनकी फेमिनाइन एनर्जी इतना नहीं झेल सकती है। तो इसलिए जब आपके पार्टनर कार्मिक रिश्ते में रहते हैं या फिर किसी और के साथ रहते हैं, थर्ड पार्टी में रहते हैं, तो आप समझिए कि कुछ ना कुछ पर्पस होता है। इसलिए मैं हमेशा बोलती हूँ कि बिहाइंड the scene देखने की कोशिश कीजिए, हमेशा जो सामने दिख रहा होता है सच्चाई वो नहीं होती है, है ना। सो ये है सच्चाई, ठीक है।
पैशन, ये इंसान अपनी अवेकनिंग को बहुत पैशनेटली मुझे लग रहा है कि you know complete करेंगे, बहुत कुछ नॉलेज गेन करेंगे। ऐसा भी हो सकता है कि आपसे ज़्यादा ये इंसान नॉलेजेबल हो जाए, ठीक है। बहुत नॉलेज गेन करेंगे इस रिश्ते के बारे में, you know बहुत बहुत कुछ इनको गाइडेंस मिलेगी। एंड soulmate soulmate <laughs> yes, इनको समझ में आएगा कि आपसे इनका ऐसा रिश्ता है। वो है ना गाना, तेरे दिल का मेरे दिल से रिश्ता पुराना है, इन आँखों का ना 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 ना। सडनली मुझे ये गाना you know suddenly ये गाना मुझे मुंह में आ गया मेरे। तो इनको समझ में आएगा कि कुछ कुछ स्पेशल, कुछ ऐसा अलग सा, कुछ you know कुछ है आपके साथ जो कि किसी के साथ नहीं है। और ठीक है, एनलाइटमेंट, यस, इनकी एनलाइटमेंट होगी। देखिए सारे कार्ड्स अवेकनिंग को ही बता रहे हैं। Reunion, renewal, okay, so yes, ये इंसान जो है अब एक फ्रेश एक सोल बन के दो हज़ार तेईस में आपके साथ बहुत सुंदर से अपने रिश्ते को निभाने की कोशिश करेंगे और चाहेंगे कि आप भी इस रिश्ते में उतना ही एफर्ट लगाएं और ये भी उतना ही एफर्ट लगाएंगे। बहुत मुझे लग रहा है कि बहुत हैप्पीनेस और बहुत जॉयफुल होगा आपका दो हज़ार तेईस। और मैं दिल से ये चाहती हूँ कि आप जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं और नहीं भी देख रहे हैं, सब लोग जो है वो यूनियन में आएँ और अपने रिश्ते को बहुत अच्छे से, बहुत प्यार से you know आगे बढ़े आप अपने रिश्ते में। uh, मेरी दिल से दुआएं हैं आप लोगों के लिए, uh, बहुत सारे ब्लेसिंग्स आप लोगों के लिए, ठीक है। मुझे लग रहा है कि ये इंसान अभी जो है ना uh, एक अपने सुध बुध पे नहीं है, ऐसा दिख रहा है मुझे, ठीक है। स्टार्टिंग के स्टार्टिंग के न्यू ईयर के स्टार्टिंग में कुछ दिन ऐसा हो सकता है कि ये इंसान अपने सुध बुध में ना रहे, ठीक है। पता नहीं चले कि टीवी देख रहे हैं, टीवी चल रहा है, क्या चल रहा है नहीं पता उनको, ऐसी एक एनर्जी हो सकती है इनकी। कंप्लीशन, इनको आपके बिना इनकम्प्लीट जब फील होगा ना, तो मैंने बोला ना कि कुछ ऐसा एक होगा इनकी लाइफ में, एक हार्ट ब्रेक ऐसा कुछ होगा जिससे कि ये you know बहुत ज़्यादा अकेला अपने आप को महसूस करेंगे और कंप्लीट इनको फील नहीं होगी किसी के साथ भी। तो ये इंसान उस टाइम जो है आपकी वैल्यू, आपकी इंपॉर्टेंस क्या है वो आप उनको समझ में आएगी बहुत अच्छे से। रिलीज़ करेंगे जो भी चीज़ इनके अंदर है। मैंने बोला ना कि ये इंसान आ, बहुत कुछ रिलीज़ करना चाहते हैं, फॉरगिव करना चाहते हैं खुद को, आपको, अपने आप को और लोगों को जो भी इनको हर्ट किए हैं। आ, ये मुझे लगता है कि कुछ एक इनर वर्क ऐसा कुछ ये करेंगे, कुछ कुछ ये ऐसा ज़रूर करेंगे, कुछ काउंसलिंग काउंसलिंग का सेशन लेंगे या फिर कुछ ऐसा करेंगे जिससे कि अंदर की सारी चीज़ें ये रिलीज़ कर पाएँ, ठीक है। ऐसा दिख रहा है मुझे। आ, जैसे कि मैंने कहा कि कुछ ऐसा you know divine ऐसा कुछ सिनेरियो क्रिएट करने वाले हैं, कुछ ऐसा सीन क्रिएट करने वाले हैं जिससे कि इंसान समझे कि क्यों है ये इस रिश्ते में, क्यों इनका जन्म हुआ है, क्यों है इस पृथ्वी में, ये क्यों आए हैं, आप क्यों मिले इनको, ये सारी क्लियरिटी इनको मिलने वाली है। रीचिंग कंक्लूजन का कार्ड भी हमारे पास है, अवेकनिंग का कार्ड हमारे पास है, ट्रू लव का कार्ड हमारे पास है, the world है। तो मुझे बहुत पॉजिटिव दिख रहा है और आ, मुझे दिख रहा है कि you know ये इंसान जो है बहुत अच्छे से इस रिश्ते को समझने वाले हैं इस साल पे, और बहुत अच्छा आप लोगों का न्यू ईयर, बहुत सुंदर, बहुत प्यारा, बहुत प्यार से भरा, बहुत ज़्यादा खुशियों से भरा, हैप्पीनेस, बहुत जॉयफुल, बहुत you know romantic year आप लोगों का दिख रहा है मुझे two thousand twenty three. And I wish you all a very happy new year. बहुत बहुत आप लोगों की जो जितनी भी सारी आप लोगों की डिज़ायर्स हैं, जितनी भी सारी विशेस आप लोगों की है, वो सारी पूरी हो जाएं। जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, जो नहीं भी देख रहे हैं, सब रियूनियन में आ जाएं। अपने रिलेशन को बहुत अच्छे से समझे, अपने प्यार को समझे, अपने पार्टनर के साथ बहुत सूझबूझ और प्यार के साथ, केयर के साथ आप आगे जाएं इस रिश्ते में, इस जर्नी में आगे बढ़ें आप लोग। दिल से मेरी दुआएं हैं आप लोगों के लिए, मेरी ब्लेसिंग्स हैं आप लोगों के लिए। सो, ये थी आप लोगों की रीडिंग। I hope कि कुछ गाइडेंस आप लोगों को मिली हो। मिली है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पे पहली बार अगर आप आए हैं तो रेड बटन को ज़रूर से क्लिक करें, बने हमारे प्यारे से सोल फैमिली का हिस्सा। ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन करें ताकि फ्यूचर अपडेट्स आप मिस ना करो। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए मस्त रहें, व्यस्त रहें, खुश रहें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। God bless you all.